नमस्कार, तो आप चाहते हैं कि मैं Northeast United की बात करूं, बिल्कुल मैं करने वाला हूं। Punjab FC versus North East की बात तो करने वाला हूं, लेकिन उससे पहले मेरा एक छोटा सा दिमाग खराब भी हुआ है, उसके ऊपर मैं बिल्कुल बात करना चाहूंगा। और मुझे लगता है कि आप में से भी कई ऐसे फैंस होंगे जो बहुत डीपली indianfootball को फॉलो कर रहे होंगे और बिल्कुल इंप्रूवमेंट चाहते होंगे, तो आपको भी कुछ तो कुछ तो कुछ तो गलत लगा होगा और वही मैं बताना चाहता हूं आपके समक्ष। देखो, आपको पता है कि isl की हम बहुत बहुत क्रेडिट मिलता है isl को, isl, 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 isl ने india में ये किया, वो किया, ये किया, पूरी तवज्जो isl को मिलती है, उसके लिए काफी जो है उसके फेवर में काम भी किया जाता है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, कोनो दिक्कत नहीं है। लेकिन ileague का क्या, ileague को क्यों एक बेचारे के जैसा उसके साथ बर्ताव किया जाता है, ileague ने क्या बिगाड़ा है, ये एक बात है, ये हम कहना चाहते हैं और हम बिल्कुल चाहेंगे इसके ऊपर आंसर भी करें। भाई देखो, सिंपल सी बात है, अभी थोड़ी टाइम पहले ब्रॉडकास्टिंग का वो एक वैसी एक इशू आया था, आपको जैसे कि पता है ileague को लेकर, ठीक है। अब देखिए ileague का भी जो है 28 अक्टूबर से ileague होने वाला है, ठीक है। अब ileague भाई बहुत वैल्यू देना चाहिए वैसे ileague को, बिकॉज isl के लिए प्लेयर्स हमको कहां से मिलेंगे, ileague से मिलेंगे भाई साहब, ileague से मिलेंगे और ileague के लिए मिलेंगे सेकंड डिवीजन ileague से, है ना। यही तो सिस्टम तो ऐसा ही है, ऐसे सिस्टम होता है। अब ileague के भाई देखो, एक प्लेयर अपना पोटेंशियल कब दिखाता है, जब उसको एक सही एनवायरनमेंट मिले मैच खेलने के लिए। जैसे isl मिलता है कि कभी 5:30 बजे मैच है, कभी 8 बजे मैच है, है ना, कि 8 बजे मैच है तो ठंडे ठंडे में आराम से कूल एक परफॉर्मेंस निकाल के देता है। भाई ileague का मैच 2 बजे से, 2 बजे से रख दिया कुछ मैचेस, 2 बजे दोपहर में, 2 बजे भरी दोपहरी में, समझ रहे हो कितना गर्मी होता है भैया। केरल जैसे जगह पे अगर मैच होगा, समझ रहे हो आप, बंगाल में मैं कहीं मैच होगा अगर, जैसे सोचो टाइमिंग, सोचो टाइमिंग, मतलब दोपहर के 2 बजे कितनी गर्मी, प्रोफेशनल मैच 2 बजे, भाई ये स्पेन नहीं, यहाँ पे थोड़ा कम कम गर्मी, ये india है आपको पता ही है। दोपहर के 2 बजे मैचेस रखे गए हैं, हाँ, एक मैच 4:30 बजे भी रखे गए कुछ मैचेस। चलिए कुछ मैचेस शाम को, शाम वाले मैच को देख, भाई 2 बजे मैच यार, एज अ प्लेयर मैं इसी चीज समझ सकता हूँ यार। देखिए कई ऑल india टूर्नामेंट्स होते हैं 2-2 बजे, है ना, 2 बजे, 3 बजे, 1-1 बजे मैच होते हैं, समझते हैं उस चीज को, हम समझते हैं। लेकिन ileague प्रोफेशनल लीग है भैया, 2 बजे मैच रखा है यार, क्या कहना चाहेंगे इसके ऊपर आप बताइए। आपको मैं, मुझे एज अ प्लेयर भी और as a football, indian footballfan भी, मैं तो भाई इसको एक प्रोफेशनल यार 2 बजे जो प्लेयर अपना 100% एफर्ट या पोटेंशियल निकाल सकता है ना, उसका वहां पे 60% ही आएगा, 50% ही आएगा, बिकॉज यार इतनी गर्मी है, है ना, वो भाई फटीग ये सब होएगा, बहुत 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 दिक्कत होती है यार 2 बजे मैच खेलने में। ये मेरा पर्सनल एक ओपिनियन है, ठीक है। 2 बजे मैचेस नहीं होना चाहिए, अब तो रख दी है, अब तो होंगे ही होंगे, हम कौन होते रुकवाने वाले।
लेकिन गलत है भैया, आप उस लीग को ऐसा ऐसा उसके साथ ऐसा बर्ताव यार, दो है ना, ऐसा बर्ताव नहीं करना चाहिए। एटलीस्ट शाम को साढ़े पाँच से मिनिमम मतलब वहां से रख देते मैच, साढ़े पाँच सात ऐसा कुछ भी, आठ, उधर कोई दिक्कत नहीं है। किसी को दिक्कत है क्या? नहीं है ना। दो बजे मैच रखे, लेकिन उससे दिक्कत है जरूर, ये ऐसे मैच नहीं होना चाहिए, ये सही सही बात है, ठीक है, नहीं होना चाहिए मैच। चलिए बाकी अब आप, आपकी मैं ओपिनियन इस पे जानना चाहूँगा, आप इस पे क्या कहना चाहेंगे ये टाइमिंग को लेकर, दोपहर के दो बजे, और सभी मैचेस नहीं, कुछ मैचेस दो बजे हैं, तो वो चीज़ गलत है। तो चलिए ये अब बात हो गई, ये तो दर्द वाली बात है, दे दुख का खत्म नहीं होता वाली बात है। अब हम बात करते हैं नॉर्थ ईस्ट, जिसके लिए आप बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। तो देखिए नॉर्थ ईस्ट ज्यादा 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 अगर बोलेंगे कि ज्यादा फेवर में लोग थे, नॉर्थ ईस्ट जीतेगी जीतेगी, इवन चांसेस मिले थे, पेनाल्टीज छोड़ी है उन्होंने, तो क्या बोलें, वरना जीत सकते थे। अब देखिए नॉर्थ ईस्ट में देखो गेम वेम की बात अगर हम करें तो आपने देखा पूरा गेम ऐसा लग रहा था पंजाब के पास है, बिकॉज चलिए फर्स्ट हाफ में थोड़े टाइम के बाद नॉर्थ ईस्ट भी गेम में आ गई थी, लेकिन सेकंड हाफ में जिस तरह से नॉर्थ ईस्ट एकदम ही पूरी गई है भाई, पूरी बिखरी है, पूरी खत्म हुई है, वो देख के काफी बुरा भी लगा मुझे, क्योंकि नॉर्थ ईस्ट ने पिछले मैच में काफी एक पोटेंशियल दिखाया। अभी वहां पे पूरा, जैसे कि हम बात भी कर रहे थे भाई, है ना, वॉच लॉन्ग जब कर रहे थे, पूरा इंडिविजुअल ब्रिलियंस पे जा रही है टीम। आगे नेस्टर पार्थिव हो गई, इनके भरोसे चल रही है, पीछे जोबैको वगैरह जो डिफेंस कर रहे हैं, है ना, इनके भरोसे चल रही है टीम बस। बाकी भाई मिड भी थोड़ी सी, जैसे बिमामर थोड़ा बहुत आ, जो है वहां पे एक एज ए डिफेंसिव मिड थोड़ा सा अपना भूमिका निभा देते हैं। फिलिपोटो की बॉल उस तरह से नहीं डिस्ट्रीब्यूट हो रही है, फाल्गुनी थोड़ा सा एफर्ट डालते हैं, रन्स बनाते हैं अच्छे, ये बोल सकते हैं। फिलिपोटो से ज्यादा उम्मीद है because he is the main main है ना, तो उनसे ज्यादा उम्मीद है कि भाई बॉल डिस्ट्रीब्यूशन थोड़ा सा अच्छा लगे हमको। और ये एक कॉम्बिनेशन टीम वर्क थोड़ा सा कमी नजर आ रही नॉर्थ ईस्ट में, वही चीज दिखी है एक्चुअली में ज्यादा पंजाब में, बिकॉज ऑफ थोड़ा सा टीम वर्क थोड़ा ज्यादा बेटर दिख रहा है। क्योंकि देखिए पहली मैच में बोला था जब मोहन बागान के अगेंस्ट खेला था, भाई प्रॉमिसिंग गेम प्ले किया था उसमें भी, तो पंजाब एफसी से स्टिल देर आर होप्स कि वो और कुछ अच्छा करेंगे। लेकिन नॉर्थ ईस्ट अगर ऐसा करेगी तो कई लोग बोल रहे हैं ना कि टॉप सिक्स में आएगी नॉर्थ ईस्ट, टॉप सिक्स में आएगी। भाई परफॉर्मेंस की कंसिस्टेंसी चाहिए, गोल पार्थिव गोगोई तो मार ही रहा है, ओवरऑल टीम परफॉर्मेंस में कंसिस्टेंसी चाहिए तो आप बोल सकते हो कि we will be in top six of ISL 2023, otherwise तो ना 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 नहीं हो पाएगा फिर। तो एक चीज है जिसके ऊपर अभी देखना पड़ेगा, कोच को इसके ऊपर वर्क करना पड़ेगा। मिड विंग्स का उस तरीके से यूज नहीं हो रहा, मनवीर तो गेम में आ ही नहीं पाते हैं, है ना, मनवीर आपके मतलब अब है, सच्चाई तो है। अगर आप बोलेंगे कि सिर्फ पार्थिव गोगोई के ब्रिलियंस पे चल रही है अभी, है ना, नेस्टर के एफर्ट्स दिखते हैं, है ना, फाल्गुनी थोड़ा सा दिखते हैं मैच में, थोड़ा बहुत कुछ कुछ क्रिएटिव है ना चीजें करते हुए, बाकी अदर का वो नहीं दिख नहीं पा रहा उतना। तो ये एक चीज है जिसके ऊपर वर्क करना पड़ेगा Northeast United को। और अगर हम इसके अलावा, और हम नॉर्थ, मैं पार्थिव गोगोई की बिल्कुल बिल्कुल तारीफ करके ही जाऊंगा। पार्थिव गोगोई तीन मैच में तीन goal, the rising star of India, भाई ये बंदा, ये लड़का ऐसे ही गोल करते रहे, बिल्कुल बहुत ऊपर जाएगा। और हमारे indianfootball के लिए एक बहुत ही पॉजिटिव साइन है कि हमको एक ऐसा प्लेयर और मिल रहा है जिसको कोच भी पसंद कर रहे हैं, एक्चुअली में कोच भी चांस दे रहे हैं, कोच फ्री कर रहे हैं उनको, भाई गोल मारना है, शॉट लेना है, बस, तो वो लड़का करके भी दे रहा है। तो ये मतलब पार्थिव गोगोई आउटस्टैंडिंग, मतलब और थोड़ा सा अगर और देखिए अभी गेम बाय गेम और इंप्रूव करेंगे भाई, और इंप्रूव करेंगे गेम, है ना। इंडिविजुअल बॉल स्किल्स और बॉल के साथ भी आपको और ज्यादा इंप्रूवमेंट दिखेगी उनमें। अभी आपको गोल स्कोरिंग रिकॉर्ड अच्छा लग, मतलब दिख रहा है कि हर मैच में गोल आ रहा है उनके साइड से, that is good, एक अच्छा साइन है एज अ प्लेयर उनके लिए भी और एज अ फैन हमारे लिए भी, है ना। तो एक अच्छी बात है। तो एक कुछ, कुछ तो मतलब पॉजिटिव नॉर्थ ईस्ट का ये दिख रहा है, ठीक है। लेकिन अदरवाइज इसके गेम प्ले के हिसाब से टीम कॉम्बिनेशन इसमें कमियां नजर आ रही है। देखिए डिफेंस काफी तगड़ी है नॉर्थ ईस्ट की, मैं मानूंगा, लेकिन फिर भी अभी आपने देखा कि जिस, देखिए पंजाब एफसी के अगेंस्ट आपने देखा कि भाई जिस तरह से डिफेंस ने लूका को आउटक्लास किया, लूका को मार्क किया, ये काफी बेहतर था उनके लिए। लेकिन एक आदमी था जिसको वो फिर भी मार्क नहीं कर पा रहे थे, वो था Joan Mera, because Joan Mera is the best player in Punjab FC मेरी, मेरी नजरों में। और देखिए पंजाब एफसी की एक बात मुझे अच्छी लगी कि स्टार्ट बहुत अच्छा किया उन्होंने, स्टार्ट बहुत अच्छा किया था, प्रेस कर रहे थे नॉर्थ ईस्ट पे, लेकिन बीच में थोड़ा सा, आ, थोड़ा सा आउट हुए और नॉर्थ ईस्ट गेम में आई। फिर नॉर्थ ईस्ट ने भाई पेनाल्टी भी उनको मिल गई थी नॉर्थ ईस्ट को। और एक और बात थी कि मुझे एक और पेनाल्टी लगी थी जो लूका के ऊपर एक लगा था मुझे स्टार्टिंग में नॉर्थ ईस्ट का, वो भी मुझे लगा था कि शायद पेनाल्टी हो सकती है, पीछे से एक आया था पैर, बाकी देखना उसके ऊपर आपकी क्या राय है, आप बोल सकते हो। तो एक चीज़ है कि मैं बिल्कुल कहना चाहूंगा पंजाब एफसी अभी भी प्रॉमिसिंग एक है जो गेम प्ले शो कर रही है, है ना, गेम प्ले बहुत अच्छा शो कर रही है, कॉम्बिनेशन थोड़ा दिखता है, अटैक्स बनाते हुए दिखते हैं। थोड़ा सा मेरे हिसाब से उनको वर्क करना चाहिए, थोड़ा सा डिफेंस और अच्छी कर सकते हैं वो लोग, है ना, डिफेंस थोड़ी और अच्छी कर सकते हैं और विंग्स का और बेहतर यूज कर सकते हैं। और देखिए जिस तरह से वो मिड में बॉल को छोड़ देते हैं, बॉल से कंट्रोल लूज करते हैं, मिस पासेस कर देते हैं, ये उनकी टीम के लिए बहुत बेकार चीज है। वो है ना एकदम से क्विक अटैक्स जो है उनकी टीम के ऊपर खुद ही बना लेते हैं मिस पासेस करके, ये एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। और देखिए कुछ प्लेयर्स उनके पास न्यू है, अभी न्यू प्लेयर कॉम्बिनेशन शायद बन नहीं पाया होगा, ये सब चीजें आ सकती है। लेकिन पंजाब एफसी का ये है कि मिड से एकदम से बॉल जो लूज करते हैं, काउंटर्स अपने ऊपर बना लेते हैं, अटैक्स बना लेते हैं, गैप्स बहुत छोड़ते, बहुत गैप छोड़ते। भाई आपने देखा कितने भाई नेस्टर के ऊपर बॉल डली है, नेस्टर को मिल पा रही है, पार्थी को बॉल डली है, पार्थी को मिल पा रही है, तो ये ना गैप कितने छोड़ रहे थे। तो ये कि डिफेंस को थोड़ा और कॉम्पैक्ट खिलाना पड़ेगा, अदरवाइज आप तो सीधे मिड से चांस दे रहे हो कि मिड से घुस जाओ भाई। पार्थिव ने गोल कैसे मारा, सीधे वहीं से मार दिया, तो है ना वो चांस दे रहे हैं, आपके गैप्स बहुत छूटते हैं। और अच्छी टीम रहेगी जैसे है ना, जैसे आपने देखा अच्छी टीम उनके अगेंस्ट बहुत अच्छा अटैक बना लेती है। तो ये एक बात है, तो इसके ऊपर पा-, पंजाब से को थोड़ा वर्क करना पड़ेगा। लेकिन अभी मैं बोलूंगा कि भाई प्रॉमिसिंग टीम है, game by game they will develop, they will improve, है ना, बहुत और, और आपको बेहतर पंजाब से और बेहतर हो सकती है, बिकॉज वो एक, एक है ना वॉरियर्स की टीम है भाई वो तो, है ना। आपने देखा पिछले सीजन भी काफी अच्छा खेला ileague में, क्वालिफाई करें। इस सीजन भी आप देख सकते हैं कि उम्मीदें नहीं थी उनसे इतनी कि this type of game play वो करेंगे, बट वो बहुत अच्छा गेम प्ले कर पा रहे हैं। इवन काफी मैं तो बोलूंगा कि कुछ क्लब से तो अच्छा ही कर रहे हैं, मैं नाम नहीं लूंगा, लेकिन कुछ क्लब से अच्छा ही कर रहे हैं गेम प्ले तो, जितना मुझे लग रहा है। अब इनका लूका उका थोड़ा सा और आएंगे फॉर्म में तो भाई और मजा आ जाएगा, है ना। और पंजाब एफसी की वही एक बात है कि थोड़ी सी डिपेंडेंसी लूका के ऊपर ज्यादा नजर आती है कि लूका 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 ही थोड़ी मारेंगे। और देखिए नॉर्थ ईस्ट ने क्या मिस्टेक करी जो गोल खाया था, मतलब यार मेलरॉय का आपने सीधा छोड़ दिया, दिनेश का डिफेंडर उसने सीधा छोड़ दिया, तो डिफेंसिव वर्क भी, जैसे नॉर्थ ईस्ट को भी थोड़ा सा डिफेंसिव, वैसे तो हम बोल रहे हैं कि जोबेको वगैरह बहुत लीडरशिप निभा रहे हैं, लेकिन सेट पीसेस पे तो जोबेको अपनी लीडरशिप कैसे निभा पाएंगे, वहां तो सेट पीसेस अनप्रेडिक्टेबल बॉल आती है। आप डिफेंस ऑर्गेनाइज करने में अपनी लीडरशिप दिखा सकते हैं, काफी गैप्स क्लोज कर सकते हैं, कॉम्पैक्ट खिला सकते हैं, लेकिन सेट पीसेस से कैसे बचेंगे। और देखिए Northeast United को भी एंड पंजाब को भी थोड़ा सेट पीसेस पे और बेहतर होना पड़ेगा भाई, बिकॉज उनको सेट पीसेस पे चांसेस बन सकते हो, छह सात कॉर्नर मिले थे, है ना, तो एक उनको एक गोल भी मिला पंजाब एफसी को, तो ऐसे ही और उनका अच्छा हो सकता है। और सेम Northeast United को भी इतने कॉर्नर मिले, लेकिन कॉर्नर पर उतना सटीक नजर नहीं आ रहा। और नॉर्थ ईस्ट की मैं एक और बात ये बोलना चाहूंगा कि सब्सटीट्यूशन के बाद भाई उनकी टीम बहुत ही वीक लगती है, बहुत ही वीक, कि सब्सटीट्यूट हुए कि पूरे प्लेयर गए कि ऐसा लगता है अब तो खत्म ही हो गई टीम। तो ये भी थोड़ा सा देखना पड़ेगा कि सब्सटीट्यूशन के बाद आपके थोड़ा सा की प्लेयर के बाहर गए आपकी टीम, तो ऐसा लगता है कि बस पूरी, है ना, एमेचर टाइप की खेलने लग जाती है कोई, मतलब पूरी टीम ऐसा लगता है कि मिस पासेस में मिस पासेस, अटैक भी नहीं बन रहा, डिफेंस भी नहीं हो रही। तो इसके ऊपर भी देखना पड़ेगा कि भाई सब्सटीट्यूशन के बाद भी तो प्लेयर अच्छा करें, है ना, कंसिस्टेंट तो रहे थोड़ा, 90 मिनट की कंसिस्टेंसी तो एटलीस्ट दिखे थोड़ी बहुत। तो ये मेरा कुछ ओपिनियन है जो मैंने देखा, मेरा एक रिव्यू। आप इसके ऊपर क्या कहना चाहेंगे, आपने मैच में क्या देखा, किन प्लेयर से आप इंप्रेस हो, ये भी आप जरूर बता सकते हैं। जो भी आपको लगता है आप जरूर कमेंट में लिख के बताएगा। और ileague को लेकर मैं आपसे बिल्कुल जानना चाहूंगा, ileague के ऊपर आप क्या कहना चाहते हैं, ठीक है। तो चलिए, और मजा आ रहा है isl में बिल्कुल, हाँ, तो मजा तो आपको लेते ही रहना है, क्योंकि अभी थोड़े दिन बाद बहुत लंबा गैप मिलने वाला है, तो अभी मैच छोड़िएगा नहीं, ठीक है। तो जो भी आप कहना चाहें जरूर कमेंट में लिख के बताएगा। इसी तरह indianfootball को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।